हालो जी, गुड मॉर्निंग, जैश्री बाला जी, इस सुबह के चार बजरे हैं, सारे बगत नाद होके त्यार हो गए, आब हम रवानगी ले रहे हैं, आज हम तीसरा दिने थोटे रमा होगे, तो सफर जादा करेंगे, रस्ते का सफर आपको पूरा दिखाएंगे, आपने प तो फोटा सा गाउं है लेकिन यांके पेड़े विश्व परशिद है, तेख हमारा साथ ही थोड़ा सा गायल होगे है, इसके मजरोड पड़ गी है, मजरोड अभी काटा गई है, एक बोज चरत्मंससाब, स्वाद आगे हैं जाब वाब बेकी, जाबा बेकी, जाबा बेकी, जेल बाव बेगे लिओ जी थोड़ो थोड़ो दिन उग्यों है अब सारंगा सेरा थेदेख को शुर्यद्य होने जा रहा है जगह जगह लंगर है बाबा की शेवा में आज संजय कुमार बहुत स्पीट व स्पीट ताप व टाप चल रहा है बुद मॉर्निंग लोग तो पेदल यात्रियां सागे के के प्रिसानी वह इत्त काउट हो जिया के सबन चकाने नान तो यह लगाए पंसेरी चकी है देखाई जैयन साब जैयन साब के नो बैग है जैयन का और बहुत बचन हो गाड़िया उतर खामो किया है इमागा पावर बै जैय बाबेगी बहुत बड़ी अलाग है और मिया समाइल नों पिछान जाओ आँ शियाग जी आपको कैसा लग रहे हैं निचे बेटा नहीं जाते हैं जैय बाबेगी रस्ता थोड़ा मुस्किल है चलने में दिक्कतारी है पर आनंदार है जैय बाबेगी बगतों जैकिंग मुस्के में तर ब्हुत को कि अ क def tantor में पितों चाल आईए वह आउली को आए यहां से कितना किलो मिट्र रहें नेड़ सोकी किलो मिट्र आप सब तर चल दियेंगी को थका आप मेंसे नाइन जी और अब कितनी बार आए हो आप साला सर हमें तेरा साल हो गया तेरा साल पैदल चल रहे हैं ये मतलब सोटा बच्चा देख रहे हो गया आप आगे उतने थे तब से ये पैदल आ रहे हैं बहुत बड़ी आस्ता हैं इनकी आज हम दोनों भाई लल पैन के आख रहा हैं पापा यहाँ पर सब कि सेवा कर रहे हैं लिए निणे यही मतलब्लेज बंद यही मतली हैं पाई भी ऊता के बेंडेज बादो लेकिन इसके दिमाग के अंदर की चोटन ना वहां पर बेंडेज नहीं लगती भाई पुरितर देवर बालाजी पुरितर देवर बालाजी पुरितर देवर देवर बालाजी जिर देवर देवर अचैन्दर गीर आई शेर आई आई आए आथ को ह्या रहा था मैं आए वालाजी आपल अगे पताया मेर गों निल जी राज्दर जी आए यह पोदार उपन अपन ही हो रहा है देखा राजस्तान पुलिस कितनी एडवास हो गई है बानेपुरा पुलिस थान की तरफ से यह पोदार उपन सब कोई मन है तो फिर जिम कर ले वही आब आत में कौने क्योंकि सारा यह रोला कर सी लो जी रेस्ट हो गया पूरा और अब हम वापस निकल रहे हैं लगबग हमारी टीम निकल चुकी है और हम पीछे पीछे बहुत बार नंबर वन आ गया अब थोड़ा आराम से चलने की बार है क्योंकि भाई पैरोन ने भी जवाब देना शुरू करती है हमारे सेवादार क्या कहना चाहते हो सब्सक्राइब आपकी यात्र है वो ची तरह से सपलो वहान आपको नंबी उमर दे बेस्ट ओपलक एपी जरनी अलह भीबी अलह भीबी हम दोनों क्यार है आगे मिलेंगे को के बाई अरा वाई केमर हो रहे गयो जो जी हमारा पंद्रवा किलो मेटर है लगातार हम चारों एक साथ आ रहे हैं जालनी लाग रहे हैं संजय बहुत खाहिल हो चुकिया है अब तीन मीटर पर है संजय को सारा दिराएंगे अब संजय बोले हमने पदेडियां सब्सक्रा आखोनी केर मैं थनक्ष चापता हो शारुन पया थेंक्यू बलां पुगे का बाई यहेंक जिए अध्यू अध्यू थेंक्यू मनव यह पस बस अव्यवा व्यवा क्या बात है कि अच्छी नोन स्टोप 11 किलो मेटर चले हैं हमारे तीन साथी थोड़ा एक किलो मेटर पीछे रहे थे इस ट्रक की छाओं में थोड़ा राम फर्मा रहे हैं थोड़ा जब भी रेस्ट करके चलते हैं एक दो किलो मेटर गाड़ी घर्म होने में लगती है उसके बाद बढ़िया स्पीड बन जाती है संजे भाइजी लोकेशन ठीक है गया ऑगनी है डंगी ओक दो च्यार किलमेटर आगे को नहींके ताला तब भाई देख सकते हो दिन धीरे धीरे ढल रहा है और जिस लोकेशन पर हम रेस्ट करेंगे वह यहां से 15 किलो मेंटर दूर है तो वहीं पर हम विश्राम करेंगे तो सीधा मिलते हैं हुआ उप भब जे शीरम जे शीरम जे जय भाबकी जे भाबकी जे भाबकी प्रेम से बोला जयबापेगी तर से बोला जयबापेगी अवाज दी आए जयबापेगी जयबापेगी हलो जी जयबाला जीगी सुर्य अस्त बगतमस्त वो चांद दिख रहे है अलका सा आज हम सरदार शहर सटे करेंगे काफी आज रगबाग हमने वही 42-40 किलोमेटर के आसपास का पेदल सफर किया है देश दुनिया में अमन चेन शामती बनी रहे है इसलिए मैं यह 206 किलोमेटर के पेदल यात्रा कर रहा हूं जैशी निपाला जी आज का सफर तीसरा दिन यहां कंपलीट होता है हम पहुंचे सरदार शहर तुल्षी देवी मेडिकल कोलेज पीछे देखो 155 फूट का फ्लैग और मेरी इच्छा थी मैं आपको सारे कमेंट पढ़के सुना हूं लेकिन आज थोड़ी थकावड ज्यादा हो रखी है तो बाई बाई गुडबाई कल मिलते हैं नए ब्लोग के साथ आप इस पे कमेंट करके जरूर बताएं और सब को शेर करें जै हिंद जै शिर्राम जै व